जैसे जैसे मदगर्णा के दिन नजदी का रहे हैं योपी की सियासत का पाराज चड़ता ही जा रहा है एक और समाजवादी पार्टी के राष्ट्री अध्यक्ष अखलेश यादव लखनव में प्रेस कॉन्फरेंस कर मदगर्णा में धांदली होने की आशंक जता रहे हैं तो वहीं दूसरी और फतहपुर सीट से उनकी ही पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष रहे नरेश उत्तम प सियासे गलियारों में ऐसे चुच्चा है कि ये पोश्ट पहले फेस्बुक पर पोश्ट की गई थी लेकिन बाद में वारल होने पर दिलित कर दी गई शोशल मीडिया से वारल इस पोश्ट का कथित स्क्रीन शॉट लेकर भाजपा नेता समाजवादी पार्टी के हार की बॉकलाहट में हमले की योज़ना बढाने का आरोप लगा रहे हैं सोमार के दोपहर नरेश उत्तम पठेल की कथित पोश्ट अचानक शोशल मीडिया पर वारर होने लगी इस पर सैकड़ो लोगों ने कमेंट किया पोश्ट को लेकर पुलिस चौकननी हो गई वही फताइपोर से भाजपा प्रत्याशी और केंद्रे मंत्री साधवी निरंजन ने अपने आवाज पर मीडिया से बात करते हुए आरोप लगाया कि मदान के दिन पर होली सराय में हमला हुआ था उन्होंने आगे कहा कि हो सकता है कि हार सुनक्षित जानकर उनकी बागलाट में दुबारा हमले की योजना हो प्रशाशन को इस पर नजर रखना चाहिए ऐसे लोगों को मतगर्णा स्थल से दूर रखना चाहिए केंद्र राज्य मंत्री भाचपा प्रत्याशी सादवी निरंजन चियोदी ने नरेश उत्तम की कथित पोस्ट को लेकर समाजवादी पाठी पर हमला बोला है उन्होंने कहा कि इन्हें ना चुनता ना निर्वाचन प्रकडिया और ना ही मेडिया पर भरोसा है उन्होंने कहा कि निस्पक्ष चुनाव हुए है मदगर्णा की भी निस्पक्ष हुई है सपा नेताओं की इस तरह कारिकरताओं को उतेजित करने की बजाए निर्वाचन आयों की ववस्था पर भरोसा करना चाहिए अब नियूस स्टेट इस पोश्ट की पुस्टिन नहीं करता आपको हमारे ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं देश दुनिया की तमाम और यूपी उत्रखंड की हर छोटी बड़ी खबरों के लिए नियूस स्टेट चैनल को सब्सक्राइब कर अना नापको लें झाल